एसएन मेडिकल कॉलेज में ब्लैक फंगस वार्ड के प्रभारी और ईएनटी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अखिल प्रताप ने बताया कि गुरुवार को ब्लैक फंगस के पाँच और नए मामले सामने आए। अब मेडिकल कॉलेज में मरीजों की संख्या अड़तीस हो गई है। दो मरीजों के ऑपरेशन ईएनटी विभाग में की गई गंदगी की सफ़ाई करके नाक के रास्ते से निकाला गया। वहीं तीसरे मरीज़ का ईएनटी और नेत्र रोग विभाग के चिकित्सकों ने मिलकर ऑपरेशन किया। डॉक्टर प्रताप ने नाक के रास्ते गंदगी निकाली, जबकि नेत्र रोग विभाग के doctor Himanshu Yadav, doctor Snigdha Sen, doctor Tirupati Nath, doctor Pinky Verma व रेजिडेंट डॉक्टरों ने मिलकर ऑपरेशन किया। डॉक्टर हिमांशु यादव ने बताया कि ब्लैक फंगस अधिक फैलने से मरीज़ की एक आँख निकालनी पड़ी, आँख में बस हड्डी बची है। करीब डेढ़ घंटे ऑपरेशन चला। ऑपरेशन पूरी तरह से सफल रहा है। डॉक्टर प्रताप ने बताया कि शुक्रवार को भी ब्लैक फंगस के पाँच मरीजों के ऑपरेशन प्रस्तावित हैं। कुछ मरीजों में अन्य बीमारियाँ होने से ऑपरेशन नहीं हो पा रहा है। एनेस्थीसिया के चिकित्सक ऑपरेशन से मना कर दे रहे हैं। बृहस्पतिवार को पाँच में से तीन के ऑपरेशन हो पाए। मेडिकल कॉलेज में अब तक ब्लैक फंगस के कुल पंद्रह मरीजों के ऑपरेशन हो चुके हैं।